नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। भगवान विष्णु को रामावतार के समय सहयोग करने के लिए रुद्र अवतार हनुमान जी का जन्म हुआ। सीता खोज, रावण युद्ध, लंका विजय में हनुमान जी ने अपने प्रभु श्री राम की पूरी मदद की। उनके जन्म का उद्देश्य ही राम भक्ति था। हनुमान जयंती की तिथियां अलग अलग है, उस आधार पर साल भर में अलग अलग तिथियों में हनुमान जयंती मनाई जाती है, लेकिन चैत्र पूर्णिमा को हनुमान जयंती की अत्यधिक मान्यता है। इस बार 16 अप्रैल 2022 शनिवार को हनुमान जन्मोत्सव मनाया जाएगा। हनुमान जी की निरंतर भक्ति करने से भूत पिशाच, शनि और ग्रह बाधा, रोग और शोक, कोर्ट कचहरी, जेल बंधन से मुक्ति, मंगल दोष, कर्ज से मुक्ति, बेरोजगार और तनाव या चिंता से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, हनुमान जन्मोत्सव के दिन श्री हनुमान जी को लड्डुओं का भोग चढ़ाया जाता है, पान का पीड़ा चढ़ाया जाता है, चमेली का तेल का दिया जलाया जाता है, बजरंग बाण का पाठ होता है, सुंदरकांड का पाठ होता है, हनुमान चालीसा का पाठ होता है। दोस्तों, आज मैं एक रामबाण उपाय बताने जा रहा हूँ। आपको एक बड़ा पीपल का पत्ता ले लेना है, उसे पहले स्वच्छ कर लेना है। फिर पत्ते का जो चिकना वाला भाग है अंदर की तरफ बड़ा सिंदूर जो ऑरेंज कलर का होता है वह चमेली के तेल में घोलकर उसमें श्री राम लिखकर श्री हनुमान जी जो पर्वत लिया हुआ है उनके ऊपर रख देना है। तो दोस्तों, ये था एक पहला उपाय। अभी मैं आपको और एक महा उपाय बताने जा रहा हूँ। आपको एक पीपल का पत्ता लेना है, ग्यारह काले उड़द के दाने लेने हैं, ग्यारह लौंग लेना है और उसमें बड़ा सिंदूर मिला दीजिए। उस पीपल के पत्ते को फोल्ड करके माचिस की तिल्ली लगाकर दबा दीजिए और चमेली के तेल का मिट्टी का दिया या फिर आटे का दिया जला लीजिए और बजरंग बाण का पाठ कर लीजिए। दोस्तों, अगर आपको नौकरी में सफलता नहीं मिलती है या फिर बिजनेस ग्रोथ नहीं हो रहा है या फिर घर में बरकत नहीं हो रही है या फिर घर में कोई बार बार बीमार होते रहता है, अचानक कोई संकट आते रहता है, जाने अनजाने आकस्मिक दुर्घटनाएं होती रहती है, तो यह उपाय जरूर करें। श्री हनुमान जी महाराज आपकी सारी इच्छाएं जरूर पूरा करेंगे।